हमारे करंट नैशनल फ्लैग की डिजाइन के ओरीजन का क्रेडिट जाता है पिंगाली वैंक्या को इनके दुआरा नैशनल फ्लैग को डिजाइन करने में काफी सालों की रिसर्च की गई 1916 में पॉसिबल डिजाइन ओफ इन्डियन फ्लैग पर बुक भी पब्लिश की गई थी 1921 में ये गांधी जी से मिले और उन्हें कुछ बैसिक डिजाइन्स बताए पैंग्या के फ्लैग में एक रैड और एक ग्रीन कलर की स्ट्रिक्स थी जो की दो मेजर कम्यूनिटी इसके सिंबल को रिप्रेजेंट करती थी हिंदू एंड मुस्लिम गांधी जी ने इसमें एक वाइट स्ट्रिप और बीच में चर्खा एड करने का सजेशन दिया वाइट कलर रिप्रेजेंट करता है शांती को और चर्खा प्रोग्रेस ऑफ कंच्री को 1931 में कॉंग्रेस कमिटी ने ट्राइ कलर को एज़ा नेशनल फ्लैग अडॉप्ट किया समय के साथ साथ इसकी बैसिक डिजाइन में कुछ बदलाव किये गए जैसे रेट कलर की जगए सैफ्रॉन कलर और 1949 में चर्खी की जगए अशोक चक्र आया जो की बॉरो किया गया था साथनाथ के लाइन कैपिटल ओव अशोका से वैसे देखा जाए तो हमारा फ्लैग तिरंगा नहीं चौरंगा है अशोक चक्र का ब्लू कलर सैकेंडर कलर होने की वज़े से काउंट नहीं किया जाता और इसलिए हम सब इसे तिरंगा ही बुलाते हैं